Hello viewers, Unboxing India में आप सबका स्वागत है और मैं हूं इमरान। आज हमारे पास यहाँ पे जो स्मार्टफोन है वो है Infinix Smart 5A। जी हाँ, एक न्यूली लॉन्च प्रोडक्ट है Infinix की तरफ से, बहुत ही दमदार Specifications के साथ में ये Infinix Smart 5A smartphone है। जी हाँ, तो इसी वीडियो में इसी Infinix Smart 5A smartphone को हम Unboxing करेंगे, जानेंगे इसी स्मार्टफोन के बारे में डिटेल्स में, फोन की Specifications, प्राइस और इसी स्मार्टफोन का Unboxing करके हम रिव्यू करेंगे। तो इस वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा। चैनल पे नया नया और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को जरूर दबाना ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे और वीडियो को लाइक और शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर कर देना।
और कुछ इस तरीके से Infinix Smart 5A smartphone का बॉक्स नजर आता है। यहाँ पे देख सकते हो डीटीएस यहाँ पे मेंशन किया गया है, 5000 मिली एम्पियर का battery, two GB RAM, thirty two GB ROM, इसके अलावा जियो एक्सक्लूसिव, इसके अलावा कुछ ऑफर के बारे में मेंशन किया गया है। चारों तरफ यहाँ पे इस Infinix Smart 5A mention किया गया है और बॉक्स के पीछे मेंशन किया गया है इसी डिवाइस के हाईलाइटिंग पॉइंट, जैसे कि 6.52 इंचेस का HD plus drop notch display, इसके अलावा 5000 मिली एम्पियर का बैटरी और 8 मेगापिक्सल का rear dual rear camera and यहाँ पे 8 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा भी देखने को मिलता है with dual LED flash, face unlock and fingerprint scanner और X operating system 7.6 based on Android 11 से ये चलता है गौरीशन। और प्राइस भी मेंशन किया गया है 7999 रुपीज, लेकिन एग्जैक्ट कीमत आगे इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाला हूं। तो चलिए फिलहाल इसी Infinix Smart 5A smartphone को सबसे पहले Unboxing कर लेते हैं। और चारों तरफ यहाँ पे देख सकते हो शील है, डिवाइस पूरी तरीके से एक ब्रांड न्यू स्मार्टफोन है और इसका जो शील है यहाँ पे हमने ऑलमोस्ट ब्रेक कर दिया है। और अब बारी है डिवाइस को Unboxing करने का। और ये जो बॉक्स है ये ओपन हो चुका है। जैसे ही Unboxing करते हैं यहाँ पे ये स्मार्टफोन देखने को मिलता है Infinix Smart 5A, काफी बढ़िया स्मार्टफोन है। और यहाँ पे भी मेंशन किया गया है इसी स्मार्टफोन की हाईलाइटिंग पॉइंट्स। बाकी क्या कुछ कंटेंट्स दिया गया है इस बॉक्स के अंदर, यहाँ पे देख सकते हो कि अडॉप्टर है, इसका जो आउटपुट है वो 5 वोल्ट 2 एम्पियर यानी यहाँ पे 10 वोल्ट चार्जर दिया गया है। और इसके अलावा micro USB cable, SIM ejector देखने को मिलता है। कुछ डॉक्यूमेंटेशन यहाँ पे जियो एंड Infinix की तरफ से दिया गया है और ये सभी कंटेंट्स है। और यहाँ पे एक बढ़िया सा केस कवर भी दिया गया है और यहाँ पे देख सकते हो स्क्रीन प्रोटेक्टर भी प्रोवाइड कर दिया गया है इसी स्मार्टफोन के साथ में। और यहाँ पे जो स्टिकर वगैरह है इसे हमने हटा दिया है और कुछ इस तरीके से ये स्मार्टफोन नजर आता है। जी हाँ, बहुत ही ज्यादा अमेजिंग लुक्स एंड डिजाइन के साथ ये स्मार्टफोन नजर आ रहा है। जी हाँ, यहाँ पे देख सकते हो triple rear, dual rear camera, LED flash, साथ ही साथ फिंगरप्रिंट स्कैनर, Infinix का ब्रांडिंग और यहाँ पे स्मार्ट 5 डिजाइन बाय Infinix लिखा गया है। ये जो लुक्स एंड डिजाइन है, बिल्ड क्वालिटी है, बहुत ही शानदार है Infinix Smart 5 का। और मुझे खास करके लुक्स डिजाइन बिल्ड क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा पसंद आया है। अमेजिंग लुक्स है, बहुत ही ज़्यादा कूल है। डिवाइस के प्राइस रेंज के हिसाब से बहुत ही अच्छा बिल्ड क्वालिटी है डिवाइस के।
इस साइड से देखा जाए तो यहाँ पे वॉल्यूम रॉकर, पावर बटन नजर आ रहा है और नीचे की तरफ स्पीकर ग्रिल है, माइक्रो यूएसबी पोर्ट है, three point five M M audio jack, इसके अलावा माइक्रोफोन दिया गया है इस साइड और डिवाइस की साइड में दिया गया है सिम ट्रे। जो सिम ट्रे है वो ट्रिपल स्लॉट के साथ में आता है, यानी dual nano SIM and micro SD card भी लगा सकते हो। ऊपर की तरफ कुछ भी नहीं, नीट एंड क्लीन है। मुझे तो इस फोन की जो प्राइस रेंज है उस हिसाब से बहुत ही बढ़िया डिवाइस लगा, बहुत ही ज्यादा स्टाइलिश डिवाइस है। वैसे मैं प्राइस रेंज के हिसाब से अगर इस स्मार्टफोन के लुक्स आपको अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो के लिए एक लाइक जरूर कर दीजिए। अब चलिए फिलहाल इस स्मार्टफोन को हम ऑन कर लेते हैं और Infinix Smart 5A का डिस्प्ले कुछ इस तरीके से नजर आता है। वैसे में जो डिस्प्ले है वो बहुत ही बढ़िया डिस्प्ले क्वालिटी के साथ में आता है। हाँ, मैं अगेन कहूँगा डिवाइस के प्राइस रेंज के हिसाब से एक अच्छा क्वालिटी का डिस्प्ले यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया गया है। और यहाँ पे देख सकते हो वाटर ड्रॉप स्क्रीन के साथ इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले है। आईपीएस एलसीडी का यहाँ पे उपयोग किया गया है। डिस्प्ले का कलर वगैरह काफी बढ़िया देखने को मिल रहा है। 6.52 इंचेस का यहाँ पे एक बड़ा स्क्रीन यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है, यानी एक्सपीरियंस काफी बढ़िया रहेगा। यहाँ पे जो रेजोल्यूशन है वो एच डी प्लस रेजोल्यूशन है, seven twenty into sixteen hundred और टू सिक्सटी फोर P P I रखा गया है। इसके अलावा यहाँ पे हमें जो डिवाइस के डिस्प्ले देखने को मिल रहा है बहुत ही बढ़िया डिस्प्ले क्वालिटी दिया गया है कहीं ना कहीं डिवाइस के प्राइस रेंज के हिसाब से, यानी डिस्प्ले के मामले में भी Infinix Smart 5A काफ़ी बढ़िया स्मार्टफोन है। इसके अलावा इसी स्मार्टफोन की चलिए बात करते हैं परफॉर्मेंस के बारे में। डिवाइस की रैम को लेकर बात करूँ तो इस स्मार्टफोन में टू जी बी रैम है and thirty two G B ROM है। इसके अलावा यहाँ पे देख सकते हो एट मेगापिक्सल का selfie camera, eight megapixel dual rear camera और डिवाइस में दिया गया है one point eight gigahertz quad core processor. जी हाँ, डिवाइस में जो यहाँ पे प्रोसेसर दिया गया है मीडियाटेक की तरफ से है, मीडियाटेक हीलियो ए ट्वेंटी। जो डिवाइस की प्राइस रेंज है उस हिसाब से ठीक ठाक यहाँ पे प्रोसेसर दिया गया है। मेरे ख्याल से अगर ऑक्टा कोर प्रोसेसर दिया जाता तो डिवाइस और परफॉर्मेंस के मामले में बेटर होता, लेकिन यहाँ पे क्वाड कोर प्रोसेसर दिया गया है मीडियाटेक की तरफ से। ठीक ठाक प्रोसेसर है, आपको बढ़िया परफॉर्मेंस भी देगा, लेकिन हैवी गेमिंग के लिए इतना कुछ बढ़िया नहीं रहेगा। इसके अलावा डिवाइस में फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर का बैटरी यहाँ पे मेंशन किया गया है, सेवन ट्वेंटी इंटू सिक्सटीन हंड्रेड का पिक्सल से दिया गया है। एंड्रॉइड 11 से ये डिवाइस चल रहा है और यहाँ पे देख सकते हो एक्स ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पे डॉल्फिन वर्जन 7.6.0 है, यानी ओवरऑल परफॉर्मेंस के मामले में कहीं ना कहीं डिवाइस काफी बढ़िया रहेगा। बैटरी लाइफ 5000 मिली एम्पियर का बैटरी है, तो इस मामले में भी ये डिवाइस बहुत ही बढ़िया रहेगा। इसके अलावा इसी स्मार्टफोन की चलिए बात करते हैं fingerprint scanner and face unlock के ऊपर। डिवाइस में जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो बैक बॉडी में दिया गया है और चलिए इसे सेट करते हैं और देखते हैं कि किस तरीके से ये परफॉर्म करता है। और फिंगरप्रिंट स्कैनर यहाँ पे हमने सेट कर दिया है और काफ़ी बढ़िया, बहुत ही फास्ट यहाँ पे फिंगरप्रिंट स्कैनर नज़र आ रहा है और मुझे काफ़ी फास्ट लगा। इसके अलावा मैंने यहाँ पे फेस अनलॉक भी सेट कर दिया है और यहाँ पे फेस अनलॉक भी देख सकते हो। जैसे ही फ्रंट पे यहाँ पे डिस्प्ले को लाता हूँ तो डिवाइस तेजी तरीके से अनलॉक हो जाता है।
तो इस मामले में भी कहीं ना कहीं ये डिवाइस मुझे काफ़ी बढ़िया लगा। और चलिए फिलहाल बात करते हैं इस स्मार्टफोन की कैमरा Specifications के ऊपर। डिवाइस में यहाँ पे डुअल रियर कैमरा दिया गया है। प्राइमरी कैमरा जो है वो 8 मेगापिक्सल का है। इसके अलावा डेप्थ सेंसर का कैमरा भी लगाया गया है और डिवाइस में फ्रंट फेसिंग कैमरा भी 8 मेगापिक्सल का दिया गया है। बोके इफेक्ट यहाँ पे देख सकते हो। तरह तरह के मोड्स भी हमें यहाँ पे देखने को मिलता है। एआई कैमरा है। अब चलिए कुछ फोटोज क्लिक करते हैं इसी स्मार्टफोन के साथ में और देखते हैं किस तरीके से परफॉर्म करता है। और यहाँ पे देख सकते हो कुछ कैमरा सैंपल इसी स्मार्टफोन के साथ मैंने यहाँ पे क्लिक किया है और फर्स्ट इंप्रेशन में रिजल्ट काफ़ी अच्छा है। डिवाइस के यहाँ पे रियर कैमरा का परफॉर्मेंस भी बहुत ही अच्छा देखने को मिल रहा है। जो क्वालिटी है, जो आउटपुट है डिवाइस की, वो कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छा है। यानी कैमरा के मामले में भी Infinix Smart 5 smartphone बहुत ही बढ़िया है सेल्फी एंड रियर कैमरा के मामले में। अब चलिए फिलहाल बात करते हैं इसी स्मार्टफोन की प्राइस के बारे में। जो डिवाइस की प्राइस रेंज है वो काफ़ी कम है। जी हाँ, six thousand nine hundred ninety nine rupees यानी ऑलमोस्ट सेवन थाउजेंड का डिवाइस है। जी हाँ, इसमें टू जी बी रैम मिल रहा है, thirty two G B internal storage मिल रहा है, फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर का battery, six point five two inches का यहाँ पे एच डी प्लस स्क्रीन है, डुअल रियर कैमरा है, इसके अलावा फिंगरप्रिंट स्कैनर है। यानी आपको यहाँ पे सेवन थाउजेंड में एक बढ़िया पैकेज मिल रहा है ओवरऑल देखा जाए। बाकी स्मार्टफोन बहुत सारा डिवाइसेस है मार्केट में जिसमें बहुत कुछ कमियां देखने को मिलता है, लेकिन एक ऐसा स्मार्टफोन है Infinix Smart 5 जो सेवन थाउजेंड में आपको बहुत ही बढ़िया Specifications प्रोवाइड कर रहा है। जी हाँ, इस प्राइस पॉइंट पे बहुत ही कम डिवाइसेस है जिसमें इतना कुछ फीचर्स दिया गया है और ओवरऑल मैं कहूँगा कहीं ना कहीं device value for money product है। अगर इस स्मार्टफोन को आप लेते हो seven thousand six thousand nine hundred ninety nine rupees पे करके तो आपके लिए एक अच्छा चॉइस रहेगा, कोई भी यहाँ पे दिक्कत नहीं होगा, फ़ोन आप आराम से चला पाओगे और प्राइस रेंज के हिसाब से आपको एक वैल्यू फॉर प्रोडक्ट भी मिल रहा है। तो ये है दोस्तों Infinix Smart 5A smartphone की अनबॉक्सिंग और इस स्मार्टफोन के बारे में उम्मीद है आप सबको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया नीचे दिए गए रेड बटन को क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा। तब तक के लिए bye bye, take care and जय हिंद।